हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारी किचन में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही healthy और tasty vegetable chana pulao की रेसिपी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
vegetable chana pulao बनाने के लिए यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है। गैस पे हमने रख लिया एक कढ़ाई। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में ऐड कर लेते हैं लगभग दो से तीन बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल। फ्लेम को कर लेते हैं मीडियम और ऑयल को थोड़ा सा हीट होने देते हैं। ऑयल हमारा हीट हो चुका है तो अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ दो पिंच Hing, आधा छोटा चम्मच Jeera, एक छोटी काली इलायची, एक Tej Patta, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, तीन से चार लौंग और चार से पाँच साबुत काली मिर्च। गैस का फ्लेम हम लो कर लेते हैं ताकि हमारे मसाले जल ना जाएं। साथ ही साथ मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक और हरी मिर्ची। तो लो फ्लेम पे सारे मसालों के साथ अदरक और हरी मिर्ची को हम कुछ सेकंड्स के लिए भून लेते हैं। यहाँ पर मैंने ली है दो मीडियम साइज़ की गाजर और इनको मैंने इस तरीके से लंबे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो गाजर को भी ऐड कर देते हैं। अगर आप प्याज खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पर आप प्याज भी ऐड कर सकते हैं। सारे मसालों के साथ गाजर को भी कुछ सेकंड्स के लिए भून लेते हैं। साथ ही साथ मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक कप पत्ता गोभी या कैबेज। इसको मैंने बड़े पीसेस में कट करा है। एक मीडियम साइज़ का खीरा जिसको कि मैंने लंबे टुकड़ों में कट कर लिया है और साथ ही साथ तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, इनको भी मैंने इस तरीके से लंबे पीसेस में कट करके लिया है। तो सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। आपको जो भी वेजिटेबल्स खाना पसंद हो आप वही वेजिटेबल्स यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और इसमें से आपको जो भी वेजिटेबल्स पसंद ना हो आप उनको स्किप कर सकते हैं। तो गैस का फ्लेम कर लेते हैं लो टू मीडियम और सारी सब्जियों को तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लेते हैं। सारी सब्जियों को हमने दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरीके से कुक कर लिया है। तो अब गैस का फ्लेम हम कर देंगे लो और इस स्टेज पे मैं ऐड कर रही हूँ एक कप काला चना या ब्लैक ग्राम्स। इस चने को मैंने पहले से ही बॉईल करके रखा है। साथ ही साथ ये चने स्प्राउटेड भी हैं। चना स्प्राउट करना आपकी चॉइस है, अगर आप चाहें तो उसको स्प्राउट करें, नहीं तो आप उसको बिना स्प्राउट करे भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। लेकिन चनों को बिना बॉईल करे पुलाव में ऐड ना करें, नहीं तो चने कच्चे रह जाएंगे और पुलाव का टेस्ट खराब हो जाएगा। तो चलिए फटाफट से सारी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। तो चनों को भी हमने सारी वेजिटेबल्स के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया और अब बारी है हमारे मेन इंग्रेडिएंट यानी कि चावल की। तो मैंने यहाँ पर ले लिए हैं दो कप बासमती Rice. पहले मैंने इनको तीन से चार बार अच्छी तरीके से वॉश करा है। वॉश करने के बाद तकरीबन आधा घंटे के लिए मैंने इनको सोक करके रखा था। सोक करने के बाद इनमें जितना भी एक्स्ट्रा Water बचा था वो सारा मैंने निकाल दिया है। तो चलिए फटाफट से चावल को भी ऐड कर लेते हैं। तो चावलों को भी हमने यहाँ पर ऐड कर लिया। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर बढ़िया फ्लेवर के लिए। साथ ही साथ मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक छोटा चम्मच red chilli powder. Red chilli आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दो छोटे चम्मच नमक। नमक भी आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो गैस का फ्लेम हम रखेंगे लो और सारी चीज़ों को फटाफट से मिक्स कर लेते हैं, लेकिन हल्के हाथ से मिक्स करें ताकि चावल टूटे ना।
चावलों को यहाँ पर हमने सारी सब्जियों और मसालों के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो जितने चावल हमने लिए हैं उसका डबल हम ऐड करेंगे पानी, यानी कि हमने यहाँ पर दो कप चावल लिए थे तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ चार कप पानी। जिस कप से हमने चावल मेजर करे थे उसी कप से मेजर करके मैं यहाँ पर चार कप पानी ऐड कर रही हूँ। तो अब गैस का फ्लेम हम कर लेते हैं हाई और Rice में एक बॉयल आने देते हैं। ये देखिए चावलों में बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। तो गैस का फ्लेम हम कर देते हैं लो, Rice को हम कर देते हैं कवर और कवर करके इनको हम लो फ्लेम पे कुक करेंगे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। फ्लेम ऑफ होने के बाद तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए हम चावलों को रेस्ट करने देंगे। उसके बाद ही हम चावलों को खोल के चेक करेंगे। तो हमारे चावल अच्छी तरीके से कुक हो चुके हैं। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। इन्हें रेस्ट करते हुए तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं। तो चलिए चावलों को खोल के एक बार चेक कर लेते हैं और आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कि हमारे चावल कितने खिले खिले बन के तैयार हुए हैं। तो चलिए इनको मिक्स कर लेते हैं। चावलों को बिल्कुल हल्के हाथ से मिक्स करें, नहीं तो चावल टूट जाएंगे। और ये देखिए हमारे चावल का एक एक दाना बिल्कुल खिला हुआ बनके तैयार हुआ है। तो चलिए फटाफट से हम अपने गर्मा-गर्म चावलों को सर्व कर लेते हैं। तो ये लीजिए हमारा super tasty super healthy vegetable chana pulao बनके बिल्कुल तैयार है। खाने में बहुत ही tasty लगता है। इसे आप दही के साथ, धनिया पुदीने की चटनी के साथ या किसी भी अचार के साथ सर्व कर सकते हैं। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।